तो हेलो गाइज़, कैसे हो? उम्मीद है सभी लोग बढ़िया होंगे। और मेरा नाम है सुशील और अभी आप देख रहे हो 2024 model Hero H F deluxe. Graphics आपको नए मिल रहे हैं भाई, तो ये एक नया अपडेट है। नज़दीकी से बात करेंगे इस बाइक के बारे में, आपको क्या अभी ऑफर किया जा रहा है, क्योंकि जो पहले वाले Hf deluxe थी और जो अभी वाली Hf deluxe है उसमें बहुत छोटी मोटी चेंजेस हो गए हैं, जिसकी बात आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से। तो अभी आप यहाँ देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट डिजाइन के साथ आपको वाइजर मिलने लगा है और ऑल ब्लैक के साथ मिलता है। हीरो का थ्री डी लोगो आ जाएगा। इस साइड में आपको हाइड्रोजन वाले हेडलाइट सेटअप देखने को मिलेगी। यहाँ पे देखिए इसके अंदर क्रोम गार्निश दिया गया है। ये वाला भाई न्यू ग्राफिक्स है, यहाँ से देख सकते हैं आप, ये वाला ग्राफिक्स नए हैं और यहाँ पे कार्बन फिनिशिंग भी देखने को मिल जाएगी। ब्लू एंड व्हाइट कलर की यहाँ पे टेपिंग भी की गई है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। इस साइड आएगा आपका नंबर प्लेट और ये वाला सस्पेंशन जो आप देख रहे हो थर्टी एम एम के टेलीस्कोपिक फोक टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं। और फ्रंट मेडी गार्ड पे अगर आप देखोगे तो ऑल ब्लैक तो है, लेकिन यहाँ पे आपको नए ग्राफिक्स यहाँ पे मिल जाएंगे जो देखने में यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। सबसे बड़ा अपडेट मैं आपको बताऊं तो सबसे बड़ा अपडेट ये है कि पहले भाई Hf deluxe में टायर आते थे ट्यूब, लेकिन अब आपको मिलने लगे हैं ट्यूबलेस। तो यहाँ पे 80 बाई हंड्रेड सेक्शन के टायर आपको मिलते हैं, 18 इंच के आपको एलॉय व्हील्स ऑफर किए जा रहे हैं और 130 एम एम का ड्रम ब्रेक मिलता है। और यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि आईबीएस की टेक्नोलॉजी मिलती है, यानी कॉम्बो ब्रेकिंग सिस्टम। तो यहाँ पे आपको फ्रंट में ये सारी चीज़ें ऑफर की जा रही हैं। ये जो इंडिकेटर है नॉन फ्लेक्सिबल टाइप है, हाइड्रोजन के साथ आपको मिल जाएंगे। साइड प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई इसके फ्यूल टैंक काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर लगता है। और इस साइड में देखोगे तो यहाँ पे देखिए कितना प्यारा सा ग्राफिक्स आपको नजर आने वाला है, जिसमें आपको white, blue and black colour का देखने को मिल जाएगा ग्राफिक्स। और यहाँ पे हीरो का स्टिकर्स आपको देखने को मिलेगा। इस साइड में आपको Hf deluxe का लोगो थ्री डी में देखने को मिलता है। तो अगर बात करें ओवरऑल लुक और डिजाइन की तो यार बाइक देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। प्राइसिंग में आप आगे आपसे शेयर करूंगा तो आप इस बाइक के फैन तो जरूर बन जाओगे। यूटिलिटी बॉक्स मिलता है, यहाँ पे देख सकते हो, उस साइड में मिलता है आपको। एफ आई की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। फोर स्पीड गियर बॉक्स आपको मिलते हैं। अगर इंजन की बात करें तो 97.2 सीसी का air cooled single cylinder four stroke B S six E twenty update वाला यहाँ पे इंजन आपको मिलता है, जिसकी जो मैक्स पावर है 8.02 पी एस की है 8000 आरपीएम पे। तो आरपीएम भी थोड़ा सा बढ़ाया गया है, पहले, अ, 7500 आरपीएम पे मिलता था आपको। और जो टॉर्क मिलता है आपको 8.05 एनएम का मिलता है 6000 आरपीएम पे। तो पावर फिगर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बाइक काफ़ी ज़्यादा हल्की है, डेली कम्यूट के लिए एक बेस्ट बाइक अंडर बजट में आपको मिल जाएगी। अगर टैंक की बात करें तो 9.6 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। अप्रॉक्सीमेट बात करें तो 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। अगर आप एक बार फिल कराओगे तो 600 से लेकर 700 किलोमीटर की आराम से राइडिंग कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको माइलेज भी थोड़ा अच्छी मिल जाती है, लगभग 60 केएमपीएल के आसपास की यहाँ पे माइलेज आपको मिलने वाली है। चेचिस आपको डबल क्रेडल में मिल जाएगा, कंपनी द्वारा फिटेड आपको क्रैश गार्ड मिल रहा है। और यहाँ पे देख सकते हो चैन कवर, ये वाला भाई फाइबर में दिया गया है, लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको ओपन चेन सेट कवर नहीं मिलता, क्लोज चेन सेट कवर मिलता है, जिससे चैन की जो मेंटेनेंस है वो अच्छी रहती है, कोई धूल मिट्टी नहीं जाएगी या ख़राब नहीं होंगे जल्दी। तो यहाँ पे एक चीज़ का अच्छे से ध्यान दिया गया है। पीछे में आप देखोगे तो यहाँ पे swing arm, two step adjustable hydraulic shock absorber offer किया जा रहा है, जिसे आप दो स्टेप तक एडजस्ट कर पाओगे। यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल नया ग्राफिक्स आपको देखने को मिल रहा है। और इसकी जो यार ये यहाँ पे देख सकते हो रियर ग्रेप, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रखी गई है। है तो भाई फाइबर में, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको मिल जाती है। लेडी फुटरेस्ट के साथ साथ में आपको यहाँ पे साड़ी गार्ड भी ऑफर किया जा रहा है। पीछे वाला टायर भी आपको 80 बाई 100 सेक्शन का मिलता है और 18 इंच के मिल जाते हैं। पीछे में भी आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है। तो यहाँ पे सारी बात मैंने क्लियर कर दी है। जो इसका साइड स्टैंड है, मेन स्टैंड है, आपको दोनों मिलते हैं। सेफ्टी पर्पज के हिसाब से side stand, engine cut off sensor भी मिलता है। 165 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जा रहा है। जो इसके फुट पैक्स है आप देख सकते हो, फोल्डिंग टाइप में दिए गए हैं राइडर और पिलियन दोनों के। तो यहाँ पे इस बाइक में अपडेट सबसे ज़्यादा ये है कि इसमें ट्यूबलेस टायर आपको मिलता है और दूसरा आपको नया कलर देखने को मिल रहा है। सीट काफ़ी ज़्यादा अच्छी रखी गई है और पहले से थोड़ी सी सॉफ्ट मुझे लग रही है। जो पहले वाली सीट अगर आप देखोगे तो हल्की सी हार्ड नजर आएगी, लेकिन इसकी जो अंदर की कुशन है, फॉर्म है, वो मुझे पहले से कहीं ज़्यादा ठीक ठाक लग रही है। तो अगर बात करें इसके प्राइसिंग की तो sixty seven thousand one hundred thirty three rupees Noida UP में इसका एक्स रूम प्राइस है और ऑन रोड जाती है एट्टी फोर थाउजेंड के आसपास में। तो एट्टी फोर थाउजेंड के आसपास में आपको दिल्ली कम्युनिटी के लिए Hf deluxe नई वाली भाई नए ग्राफिक्स के साथ में 2024 model आपको मिल जा रही है, जिससे आप एक बार पेट्रोल भराओगे तो 700 किलोमीटर की रनिंग आराम से कर सकते हो। रियर की बात कर लेते हैं तो अगर रियर देखोगे आप तो रियर में यहाँ पे देखिए इसकी जो टेल लाइट है आपको हालोजन वाले मिलेंगे, हालोजन वाले इंडिकेटर आपको मिल रहे हैं। और इस साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो जो इसका एग्जॉस्ट है, जो साइलेंसर है, साइलेंसर पे आपको ब्लैक कलर का मफलर दिया गया है, जो बाइक के लुक को और भी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर रहा है। इसके बाद यहाँ देखिए तो ये वाला आपको किक स्टार्ट का भी ऑप्शन मिलता है, यानी बाइक में सेल्फ स्टार्ट तो है ही है, लेकिन साथ में आप किक स्टार्ट से भी स्टार्ट कर पाओगे। तो चलिए इंस्ट्रूमेंट कंसोल देख लेते हैं। यहाँ पे यूटिलिटी बॉक्स मैंने बताया था, वो चीज़ है जो अपने पेपर वगैरह थोड़ा बहुत यहाँ पे आप रख पाओगे बाइक के। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखोगे तो आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल रहा है, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे स्पीडोमीटर शो करेंगे, यहाँ पे फ्यूल गेज शो करता है। इसके बाद इंजन की चेक लाइट आ जाती है और यहाँ पे side stand cut off sensor मिलता है। मिरर आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे पावर स्टार्ट का बटन, यहाँ पे हाई बीम लो बीम और ये यहाँ पे इंडिकेटर और यहाँ पे हॉर्न। तो सिंगल पाइप हैंडल बार है, यहाँ पे कोई भी ऐसा अ, अलग से कोई हैंडल बार नहीं लगाया गया है, जो पहले मिलता था आपको सेम वही हैंडल बार आपको यहाँ पे मिल रहा है और सेम वही फीचर्स मिल रहे हैं। तो अगर बात करें इसके प्राइसिंग से तो आप मुझे बताओ इसकी प्राइसिंग से आप सेटिस्फाइड हो कि नहीं, और इस बाइक को आप खरीदना चाहोगे कि नहीं, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर 84,000 में आपको एक 700 किलोमीटर एक बार पेट्रोल भराओगे और बाइक चली जाए तो मेरे हिसाब से तो परफेक्ट है। बाकी आपकी राय जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 805 एम की सीट हाइट सीट हाइट भी ठीक ठाक ही है। तो आई होप मैंने इस वीडियो में इस बाइक के बारे में सब कुछ कवर कर दिया है। अगर फिर भी आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उस सवाल का आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। और हाँ यार, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे कंटेंट लेके आता रहता हूँ।